Hello student, I am Kirti Sagar from GP Shahabad. हम पढ़ रहे हैं आपका सब्जेक्ट प्लम्बिंग सर्विसेज एंड आपका जो लेक्चर नंबर थ्री है ये, और इसमें हम पढ़ रहे हैं chapter number one. Then first है इसमें सेफ्टी इन प्लम्बिंग, जो आपका टॉपिक है आज, कार्य संबंधी सुरक्षा। तो देखिए क्या होता है, प्लम्बिंग कार्य शुरू करने से पहले कार्य की प्रकार विधि को पूरी तरह समझ लेना चाहिए और इसके लिए एक रूपरेखा बना लेनी चाहिए। स्थल का निरीक्षण कर लें, तब अपना कार्य हाथ में लें। कार्य के लिए सभी आवश्यक औजार सामान की कार्य शुरू करने से पूर्व व्यवस्था कर लें। कार्य के दौरान यदि उपकरण या औजार पास में नहीं है तो कार्य बीच में रोकना पड़ सकता है। यदि कार्य की दृष्टि से आवश्यक हो एक अथवा हेल्प अधिक हेल्पर की नियुक्ति करें और उन्हें अपना अपना कार्यक्षेत्र निर्धारित कर दें। कार्यस्थल पर बिजली, गैस तथा पानी के सोर्सेस को ध्यान में रखें। कार्य करते समय कार्य स्थल पर बिजली के स्विच बंद कर दें और शॉर्ट हुई विद्युत लाइन उपकरणों से दूर रहें। गीले फर्श दीवार में यदि करंट महसूस हो रहा है तो तुरंत वहाँ से हट जाएं और मेन स्विच को ऑफ कर दें। धातु के पात्र, छड़ आदि से किसी विद्युत उपकरण, बटन या लाइन को ना छुएं और लकड़ी की जो आपका जो लकड़ी यूज़ कर रहे हैं वो भी आपकी सूखी हुई होनी चाहिए। यदि कुछ गड़बड़ होती है, घटना घटती है तो पैनिक ना हो, इसको सुधारने, बचने, सुरक्षित दूर जाने का प्रयास करें। नलकारी सामान की चिंता छोड़ दें, अपनी तथा सहायक की सुरक्षा को वरीयता देनी चाहिए। यदि कोई औजार या उपकरण काम नहीं कर रहा हो तो तुरंत उसे बदल दें या उसे मरम्मत के लिए वर्कशॉप भेज दें। घिसे पिटे औजारों से कार्य ना लें, इससे कार्य का मानक उपलब्ध नहीं होता। कार्य पूर्ण होने पर सभी औजार संभाल कर एकत्र करें और कार्य से बचा फालतू सामान की सूची बना लें जो इसके स्वामी को दे दें। कार्य पूर्ण होने पर कुछ साल कुछ काल बाद इसकी कार्य का क्षमता, उपयोगिता, सेवा की जांच स्वयं आकर करें। यदि कोई कमी दिखाई देती है तो उसे तुरंत ठीक करें। इससे क्या होता है कि कस्टमर की विश्वसनीयता बढ़ती है और आपके कार्य क्षेत्र का विस्तार होता है। बड़े नलकारी कार्यों पर फर्स्ट एड की व्यवस्था रखनी चाहिए। किसी दुर्घटना होने पर स्थानीय पुलिस, अग्निशमन विभाग की सहायता लें। जहाँ तक संभव हो नलकारी के बड़े व मूल कार्य दिन की रोशनी में करने चाहिए। यदि किसी कक्ष में मरम्मती कार्य करना आवश्यक है तो वहाँ प्रकाश की व्यवस्था होनी चाहिए। फिर आता है नलकार या प्लम्बर का पंजीकरण, रजिस्ट्रेशन ऑफ प्लम्बर कैसे होता है। देखिए, कोई भी व्यक्ति जिसके पास सरकारी जल विभाग, नगर पालिका द्वारा अनुमति प्रमाण पत्र है तो नलकारी का कार्य कर सकता है। नलकार ने नलकारी में निर्धारित प्रशिक्षण प्रमाण पत्र ले रखा हो तथा वर्तमान में उस क्षेत्र के प्राधिकरण से सूचीबद्ध होना आवश्यक है। निजी निर्माणकर्ता संस्था भी अपने नलकारी कार्य के लिए सरकारी लाइसेंसधारी प्लम्बर से ही कार्य लेती हैं। प्राधिकरण नलकारी के लाइसेंस देने के लिए प्रशिक्षण परीक्षा की रूपरेखा तैयार करेगा और लाइसेंस धारकों की सूची बनाकर रखेगा। सिविल इंजीनियरिंग विषय में प्रशिक्षित एक मान्य प्राप्त डिग्री या डिप्लोमा होल्डर प्लम्बिंग क्षेत्र में निरीक्षण अभियंता के रूप में कार्य करने के लिए सक्षम माना जाता है।
कार्य समाप्ति पर प्लम्बर से उचित प्रमाण पत्र लिखवा लेना चाहिए ताकि बाद में कोई गंभीर दोष हो, उत्पन्न होने पर उसकी ज़िम्मेदारी निर्धारित हो सके। फिर आता है कि प्लम्बर द्वारा कार्य समाप्ति पर दे प्रमाण पत्र। जो प्लम्बर अगर कंप्लीट कर देता है तो क्या सर्टिफिकेट देता है? मैं घोषणा करता हूँ कि मैंने विवरण, निम्न विवरण के आधार पर जल संयोजन तथा नलकारी कार्य पूर्ण कर दिया है। अच्छा, ये आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। ये प्रमाण पत्र आपसे लिखवाया जा सकता है एग्ज़ाम में। वार्ड संख्या होता है इसमें, क्षेत्र, आवास संख्या डालें, सड़क या गली का नाम डालें, ब्लॉक नंबर, वर्तमान जल कनेक्शन यदि कोई है तो, भवन स्वामी का नाम डालें, उनका पूरा एड्रेस, कार्य के प्रार्थी का नाम, पिता का नाम क्या है, क्या पता है, स्थिति क्या है, मेन पाइप का व्यास कितना है और गली कौन सी है, मेन पाइप की स्थल स्थिति कैसी है, सर्विस पाइप का व्यास, जल टोटी की संख्या, शौचागार की संख्या एंड अप्लायंस की संख्या, सड़क कटाई मरम्मत का चार्ज वह कितना हुआ तथा भुगतान की रसीद दिनांक सहित आप यहाँ पे लिखें। तो ये आपको पता होना ही चाहिए। फिर आता है प्लम्बिंग सिंबल्स। अच्छा, ये आपके ज़रूरी, देखिए एग्ज़ाम में वो आपसे पूछ सकता है कोई भी तीन सिंबल बनाइए या पांच सिंबल बनाइए, तो आपको सिंबल्स पता होने चाहिए। ये आपकी स्वच्छता फिटिंग के हैं, ये आपके पाइप स्थापन के सिंबल्स हैं और ये आपके वाल्व्स के हैं। तो अब आपसे पूछ सकता है स्वच्छता फिटिंग के कोई तीन सिंबल बनाइए, तो आपको इनमें से कोई तीन बनाने हैं। अगर पाइप स्थापन के पूछे तो आपको इनमें से कोई तीन या पाँच जितने भी वो पूछे, और अगर वाल्व से पूछता है तो आपको इनमें से बनवाने पड़ेंगे। चेक वाल्व क्या होता है, वॉल्व वाल्व, स्लूस वाल्व, ये सारे आपको पता होने चाहिए। फिर आता है टर्मोलॉजी, थोड़ा देख लेते हैं। नल या पाइप क्या होता है? द्रव जिसमें पेयजल, अवजल, मलक जल मतलब सीवेज या फ्रेश वाटर या वेस्ट वाटर को एक स्थान से दूसरे स्थान पर बंद नलिका द्वारा ले जाने वाले पात्र को नल कहते हैं। ये सामान्यतः गोलाकार होते हैं। ये नल क्षैतिज दिशा में ऊर्ध्व तथा कोणीय दिशा में 45 डिग्री से अधिक ऊर्ध्व कोण में डाले या बिछाए जाते हैं। इनका भीतरी व्यास इनसे पारित होने वाले निःसरण तथा दाब पर डिपेंड करता है, कितना हमें प्रेशर चाहिए और कितना हमें वहाँ पर डिस्चार्ज चाहिए, ये इससे इनका इंटरनल व्यास तय होता है। ये धातु के भी होते हैं, प्लास्टिक, कंक्रीट, कांच, चीनी मिट्टी, रबड़ इत्यादि मटेरियल के होते हैं। प्लम्बिंग में सामान्यतः पंद्रह एम एम से आठ सौ एम एम व्यास के पाइप इस्तेमाल किए जाते हैं। फिर आता है नलकारी प्लम्बिंग। नलों की वांछित स्थिति वो हॉरिजॉन्टल है वर्टिकल में है, रखकर बिछाकर इनको लंबाई में जोड़ना, पाइप लगाना, इन पर नियंत्रण फिटिंग जड़ना, काटना या जोड़ना, मुख्य पाइप से शाखाएँ निकालना, इनका संरक्षण, मेंटेनेंस व मरम्मत आदि का सभी कार्य प्लम्बिंग कहलाता है। नलकारी में जल आपूर्ति तथा वाटर ड्रेनेज सिस्टम दोनों कार्य सम्मिलित होते हैं। नलकारी के लिए जिन हस्त यांत्रिक औजारों की आवश्यकता पड़ती है उन्हें प्लम्बिंग टूल्स कहते हैं। फिर आता है वाटर या वेस्ट वाटर पाइप।
जो पाइप कच्चा या पक्का पानी ले जाते हैं उन्हें पेयजल, मतलब आप ये समझो फ्रेश वाटर यूज़ करते हैं उन्हें पेयजल पाइप कहते हैं। वर्षा जल ले जाने वाले पाइप भी इसी वर्ग में लिए जाते हैं। जिन पाइप में गंदा पानी होता है उन्हें हम कहते हैं सीवेज पाइप या वेस्ट वाटर पाइप। पेयजल पाइप में पानी दाब के द्वारा और सीवर पाइप में इसको अनिलंब ढाल के द्वारा प्रभावित होता है। फिर आता है सॉइल पाइप क्या होता है? जो आपका वेस्ट लेना जो आपका ले जाता है वो कहता है आपका सॉइल पाइप। इस पाइप की तली पर गली ट्रैप नहीं दे सकते क्योंकि शौच सीट जो आपका यूरिनल पॉट होता है इसकी तली पर आवश्यक रूप से ट्रैप लगाया जाता है। फिर आता है आपका वेंट पाइप। जो आपका फ्लश फ्लश की जो जल सीट को भंग होने से बचाने के लिए इसका कनेक्शन एक अन्य पाइप से भी किया जाता है जिसे हम वेंट पाइप कहते हैं। इस इस जो इसे साइफन रोधी पाइप कहते हैं। इसका क्या वर्क रहता है कि जो सीवर पाइपों में जो एकत्रित दूषित गैस होती है ये उनको वायुमंडल में छोड़ता है और इसका व्यास होता है पचास एम एम से ज़्यादा। फिर आता है आपका स्ट्रीट पाइप। ये होते हैं जल विभाग द्वारा गली में डाली गई जल आपूर्ति पाइप को गली पाइप कहते हैं। घरों को इसी पाइप से फेरू लगाकर पानी की सप्लाई दी जाती है। सेवी पाइप क्या होते हैं आपके? सर्विस पाइप। फेरुल से आगे लगाया गया पाइप जो घर की सीमा तक जल पहुंचाता है सर्विस पाइप कहलाता है। इसके दूसरे सिरे पर रोक टोटी व जल मीटर लगाए जाते हैं। मीटर से आगे की पाइपलाइन हाउस पाइप कहलाती है जो उपभोक्ता की निजी संपत्ति होती है। खड़ा नल या स्टैंड पाइप, इसे उद्गम नल भी बोलते हैं। जल आपूर्ति का वितरण पाइपलाइन में जल दाब बढ़ाने के लिए उस पर लगाया गया एक उद्गम टैंक होता है जो बिना स्ट्रेचिंग के सीधा पाइप लाइन पर स्थापित किया जाता है। इसमें एक ही पाइप इसकी तली पर लगा होता है जो जल प्रवेश और निकास दोनों का वर्क करता है। फेरुल क्या होता है आपका? स्ट्रीट गली पाइप से घर को जल कलेक्शन देने के लिए इस पाइप में छेद करके इसमें एक दोहरी चूड़ी वाला गन मेटल का बना हुआ पाइप का टुकड़ा कसते हैं जिसे फेरुल कहते हैं। फेरुल लगाने के लिए स्ट्रीट मैन के पास साइड में छिद्र किया जाता है, नीचे या ऊपर नहीं। टोटी क्या कहती है आपकी? क्या या कॉक किसको बोलते हैं? नल से पानी लेने लेने जल नल में जल के डिस्चार्ज पर नियंत्रण रखने के लिए इस पर विभिन्न लंबाई में टोटी लगाई जाती हैं। पानी की सप्लाई नियंत्रण करने के लिए स्टॉप कॉक तथा नल से पानी लेने के लिए बिब कॉक लगाई जाती हैं। वॉश बेसिन तथा सिंक पर खंभा टोटी और सार्वजनिक जल पोस्ट पर स्वतः बंद टोटी लगाई जाती हैं। उपभोक्ता की टोटी पर अवशेष सीस zero point zero one eight newton per M M square होना चाहिए। फिर आता है आपका वाल्व, ये हम पढ़ेंगे आपका नेक्स्ट क्लास में। Thank you class.